Hello traders and welcome to S S trading studio members. आज हम लोग मार्केट में सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाने वाले और सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक यानी कि entrypatterns के ऊपर बात करेंगे। और आज के सेशन में हम आपको थ्री इंपॉर्टेंट entrypatterns बताएंगे जिनका कि यूज़ हमने शुरुआत में प्रैक्टिस के दौरान काफ़ी ज़्यादा किया और इनका यूज़ आप अपने ट्रेडिंग सेशन के दौरान कर सकते हो। एक प्रैक्टिस के लिए आप इन पैटर्न्स का यूज़ कर सकते हो। बहुत बड़ा रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो तो नहीं, लेकिन हाँ, एक प्रैक्टिशनर के तौर पर ये पैटर्न्स आपको बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा आपके ये पैटर्न्स काम आ सकते हैं। सो, आगे बढ़ते हैं और इन पैटर्न्स को वन बाय वन हम समझेंगे। देखिए, मार्केट में जितने भी छोटे बड़े ट्रेडर्स हैं, मैं, आप या और कोई, सभी का पॉइंट ऑफ व्यू या फिर अप्रोच, यूँ कहें कि अप्रोच एक दूसरे से अलग होती है, डिफरेंट होती है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप मार्केट में कैसे एनालिसिस कर रहे हैं या कैसे मार्केट को जज कर रहे हैं, बट आपको एक ट्रेड कंफर्मेशन की ज़रूरत पड़ती ही है। ट्रेड कंफर्मेशन ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, तो सबसे पहले हम इस ट्रेड कंफर्मेशन को समझेंगे कि what is this, what is trade confirmation. So, trade confirmation का मतलब होता है a signal that tells you when to enter the market, यानी कि वो सिग्नल कि जो हमको ये कंफर्म करे कि मार्केट में हमें एंट्री कब लेनी है। और ये एक बहुत ज़रूरी पार्ट होता है आपके ट्रेडिंग प्लान का। जबकि आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, but price action, price action एक तरफ एज अ ग्रेट कैंडिडेट खड़ा हुआ है आपको ट्रेड कंफर्मेशन के सिग्नल्स देने के लिए। बहुत सारे सिग्नल्स का यूज़ किया जाता है मार्केट के अंदर, लोग तरह तरह के इंडिकेटर्स, तरह तरह के क्रॉसओवर्स का यूज़ करते हैं, बट Price Action के अंदर सबसे ज़्यादा पोटेंशियल है आपको सही जगह पर और सही समय पर मार्केट के अंदर एंटर करवाने का। लेकिन ऐसा क्यों, Price Action ही क्यों? Why? Because a trade confirmation must have a clear cut definition. And one most important thing कि एक ट्रेड कंफर्मेशन को आपकी मदद करनी ही चाहिए एक डिसीजिव ट्रेडर बनने में। आपको ये जानने की ज़रूरत पड़ती है कि एग्जैक्टली कब आपको अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना है और कब मार्केट में एंटर करना है विदाउट कंफ्यूजन एंड हेजिटेशन। और इस पॉइंट पर आकर के कंफ्यूजन्स की कोई गुंजाइश नहीं रहती। ओके, और अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट है a trade trigger should help you manage your trade risk. आपकी एंट्री के पैटर्न्स के ऊपर एक बहुत अहम जिम्मेदारी होती है आपके रिस्क को मैनेज करने की। सही समय पर और सही जगह पर ली गई एंट्री मार्केट के रिवर्स मूवमेंट को या फिर मोमेंटम को लिमिट कर सकती है, उसको कंट्रोल कर सकती है और आपको इन्फॉर्म करती है कि कब आपको एग्जिट करना है अगर मार्केट आपकी दिशा में नहीं जा रही। तो एक आइडियल कंडीशन में हमारी जो एंट्री की फॉर्मेशंस हैं उन्हें ये दोनों ही कंडीशंस फुलफिल करनी होती हैं। हम बोल सकते हैं कि ये तीनों कंडीशंस फुलफिल करनी होती हैं। और अब एक जो सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है, How to define entrypatterns. अब जब हम ये पूछते हैं कि how to define entrypatterns, तो बहुत ही सिंपल होता है अगर आपके पास कुछ आइडेंटिफिकेशन के रूल्स हो। So you can define price patterns clearly with identification rules. अगर आपके पास कुछ रूल्स हैं प्राइस को आइडेंटिफाई करने के, तो सिंपली आप उसको फाइंड कर सकते हो। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आपको बाकी ट्रेडर्स की तरह पिन बार को डिफाइन करना होगा, लेकिन आपको पिन बार की एक क्लियर कट डेफिनेशन को फिक्स्ड करने की ज़रूरत है। और इन सब के ऊपर आपका entrypattern supply and demand zone में एक शॉर्ट टर्म चेंज का फुटप्रिंट होता है, और इसलिए ये एक माइनर सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह काम करता है और हमें एक शॉर्ट टर्म सपोर्ट और रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है। अब मान लीजिए आपकी ये entrypatterns हैं, आप यहाँ पर अगर एंट्री लेना चाहते हो तो इन पैटर्न्स में क्या है कि ये आपको एक सपोर्ट और फिर रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे। अब अगर प्राइस इसके डाउन साइड की तरफ यानी कि नीचे की तरफ निकलेगा तो कुछ समय के लिए इन कैंडल्स के जो लोज होंगे, इन फॉर्मेशंस के जो लोज होंगे, ये हमको एक अच्छा सपोर्ट देंगे। या फिर अप साइड की तरफ अगर निकलना है तो प्राइस को इन्हीं फॉर्मेशंस के हाई एक रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे। प्राइजेस के यही पैटर्न्स हमको नेचुरल सपोर्ट और रेजिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं, जिन्हें टेक्निकल लैंग्वेज में प्राइस पैटर्न स्टॉप लॉस के नाम से जाना जाता है। और यही फॉर्मेशंस हमको हमारा रिस्क मैनेज करने में भी मदद करते हैं। वो कैसे होता है? अब मान लीजिए कि आपको एंट्रीज लेनी है, प्राइजेस के अंदर आपको एंटर करना है। अब क्या होगा कि इस एक पॉइंट पर अगर आपको एंट्री लेनी है और आपके प्राइजेस की जो दूरी है वो अपर रेंज आपकी फाइव रुपीज़ की है और डाउन साइड की जो रेंजेस है वो आपकी फोर पॉइंट फाइव जीरो रुपीज़ की है। अब आपको अप साइड की तरफ अगर प्राइस के अंदर एंटर करना है तो आपको मालूम होगा कि हमको जो हमारी एंट्री मिलेगी वो फाइव रुपीज़ पर मिलेगी। फाइव रुपीज़ पर अगर आपको एंट्री लेनी है, अब यहाँ पर आपका रिस्क मान लीजिए थाउजेंड रुपीज़ का है और आपको जो एंट्री लेनी है वो फाइव रुपीज़ पर लेनी है। फाइव रुपीज़ पर आपकी एंट्री होगी और जो आप अपना स्टॉप लॉस लगाओगे वो फोर पॉइंट फाइव जीरो पर लगाओगे। लेकिन ये तय कहाँ से होता है कि जो हमारी फॉर्मेशंस हैं, जो प्राइस एक्शंस यहाँ पर बन रहे हैं, जो एंट्री के पैटर्न्स आपकी बन रहे हैं, अब इनके बीच की जो दूरी है वो फिफ्टी पैसे की है। ओवरऑल डिस्टेंस हमारा फिफ्टी पैसे का है और जो रिस्क हमको लेना था वो थाउजेंड रुपीज़ का लेना था। तो अब हम क्या करेंगे, फिफ्टी पैसे को यानी थाउजेंड रुपीज़ को हम फिफ्टी से डिवाइड कर देंगे और जब हम थाउजेंड रुपीज़ को जीरो पॉइंट फाइव जीरो से डिवाइड करेंगे तो टोटल क्वांटिटीज जो हमारे पास आएंगे वो टू थाउजेंड क्वांटिटीज आएंगे। तो इससे क्या हुआ कि इसी रिस्क मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग आपके entrypatterns के परफेक्ट होने की वजह से आपने यहाँ पर एक्यूरेट क्वांटिटीज अपनी निकाली। अब जो रिस्क होगा आपका आपके हाथ में होगा कि आप फिफ्टी पैसे से ज़्यादा लॉस यहाँ पर नहीं करोगे और आपकी रिस्क कैपेसिटी थाउजेंड रुपीज़ की थी, इस वजह से यहाँ पर जो कुल क्वांटिटीज आई हैं आपकी वो टू थाउजेंड क्वांटिटीज आई हैं। अब यहीं पर अगर आपको नहीं मालूम होता है कि आपकी एंट्री फाइव रुपीज़ पर है और स्टॉप लॉस जो आपको लगाना है वो फोर पॉइंट फाइव जीरो पर लगाना है, तो क्या होगा कि आपकी क्वांटिटीज कभी एक्यूरेट नहीं निकल करके आएंगी और रिस्क हमेशा आपका या तो ज़्यादा होगा या कम होगा। तो इस वजह से entrypatterns के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो आपका रिस्क मैनेज करें, आपको आपकी क्वांटिटीज़ आपके रिस्क के अकॉर्डिंग प्रोवाइड करें। ओके, अब ये तो बात हो गई आपके entrypatterns के इंपॉर्टेंस की, और अब हम आगे बढ़ते हैं अपने entrypatterns के ऊपर।
यहाँ पे हम लोग तीन एंट्री पैटर्न्स के बारे में जानेंगे, सीखेंगे और उसको समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहला पैटर्न है हमारा हिकाके। हिकाके एक बहुत पुराना और काफ़ी ट्रेडर्स का टेक्निकल एनालिसिस में ये बहुत सारे ट्रेडर्स का फेवरेट पैटर्न्स माना जाता है। इस लिस्ट में हिकाके हमारा सबसे ऊपर रहेगा। और दूसरा जो पैटर्न है हमारा वो है कवर रिवर्सल पैटर्न। और जो तीसरा पैटर्न है हमारा पिन बार। पिन बार सभी लोग बहुत अच्छे से जानते हैं और, और लास्ट एक वीडियो हमने बना करके अपलोड किया था पिन बार के ऊपर, the amazing concept of pin bar. अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो आप उसको जा करके देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पर पिन बार को हम उतना डीपली डिस्कस नहीं करेंगे जितना डीपली हम उस वीडियो में कर चुके हैं, अपने प्रीवियस वीडियो में कर चुके हैं। तो इस टॉपिक को क्लियर करने के लिए, पिन बार को बहुत अच्छी तरह से समझने के लिए आप वाला वीडियो देख सकते हो, बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपको। काफ़ी अच्छी तरह से वहाँ पर पिन बार को एक्सप्लेन किया गया है। ओके, तो ये तीन पैटर्न हैं एंट्रीज के जिसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। First हिकाके, second cover reversal and third pin bar. आगे बढ़ते हैं और इन्हें क्लियर करने की कोशिश करते हैं। देखिए, सबसे इफेक्टिव ये होता है अपने टॉपिक को समझना समझाने के एग्जाम्पल्स के थ्रू। तो अब आगे हम लोग एग्जाम्पल्स के थ्रू ही अपने सब्जेक्ट्स को समझने की कोशिश करेंगे और इसी तरह हम हर एक एंट्री पैटर्न्स की शुरुआत भी करेंगे, उनके आइडेंटिफिकेशन रूल्स और एंड करेंगे चार्ट एग्जाम्पल्स के ऊपर। तो फर्स्ट एग्जाम्पल में हम ट्रेंड लाइन मेथड को अपना बेस मानते हुए ट्रेंड लाइन एनालिसिस करेंगे और एंट्री के लिए अपनी फर्स्ट फॉर्मेशन हिकाके का यूज़ करेंगे। So let's start with हिकाके। तो चलिए हिकाके ऊपर एक छोटा सा ओवरव्यू ले लेते हैं। हिकाके एक फेलियर इनसाइड बार पैटर्न है। इसकी जानकारी बेसिकली सभी ट्रेडर्स को होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये उन सभी ट्रेडर्स को ट्रैप करता है जो कि ब्रेकआउट ट्रेड्स करते हैं with the help of inside bar या फिर मदर कैंडल्स के थ्रू। तो हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले इसके आइडेंटिफिकेशन रूल्स से। हिकाके फॉर्मेशन में सबसे पहली जो फॉर्मेशन होगी ये आपकी एक मदर कैंडल्स के थ्रू होगी। ये फर्स्ट फॉर्मेशन हो गई हमारी, यानी कि फर्स्ट दो कैंडल्स जो हमारी बनेंगी वो पूरी तरह से मदर कैंडल्स के फॉर्मेट में होंगी। और अब बात आती है थर्ड फॉर्मेशन की, यानी कि थर्ड कैंडल की। थर्ड कैंडल किस तरह से होगी कि प्राइस डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट करने की कोशिश करेगा, प्राइस डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट करने की कोशिश करेगा, लेकिन वो ब्रेकआउट सक्सेसफुल नहीं होगा और प्राइस इसी लेवल से अप साइड की तरफ जाने लगेगा। ओके, अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, हमारी ये सेकंड वाली कैंडल, जिस कैंडल ने मदर कैंडल का फॉर्मेट तैयार किया था, यानी कि ये जो सेकंड कैंडल है ये मेरी सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल होने वाली है इस सीरीज़ के लिए, इस फॉर्मेट के लिए। सिंपली क्या होना चाहिए कि ये जो फोर्थ कैंडल है ये हमारी सेकंड वाली कैंडल के हाई के ऊपर क्लोज होनी चाहिए और इसका जस्ट अपोजिट, इसका वाइस वर्सा होता है बेरिश के लिए। तो इस फॉर्मेट के आइडेंटिफिकेशन के रूल्स क्या होंगे हमारे? सबसे पहला रूल होगा, सबसे पहला जो रूल होगा वो होगा find the inside bar. Find the inside bar. Inside bar का मतलब कि ये जो फर्स्ट फॉर्मेशन हम लोगों ने यहाँ पर डिफाइन की थी इनसाइड बार की, हमें सबसे पहले इस फॉर्मेशन को देखनी होगी, ये फॉर्मेशन हमें ढूंढनी होगी।
इसके बाद में सेकेंड रूल है bar two must have a lower high and lower low. Lower lows यानी कि प्राइस अगर डाउन साइड की तरफ आपका क्लोज कर दे तो भी ये वैलिड है, और अगर डाउन साइड की तरफ विक निकाल करके प्राइस वापस से अपनी रेंज के अंदर एंटर हो जाए, यानी कि इस मदर कैंडल के फॉर्मेट को, फर्स्ट वाली कैंडल के लोज को ब्रेकआउट करके प्राइस एक विक बनाने के बाद प्राइस सीधे अप साइड की तरफ टर्न हो जाए, तब भी ये फॉर्मेशन हमारे लिए वैलिड होगी। तो ये बात हो गई हमारे थर्ड फॉर्मेशन की कि जब हम बोलेंगे bar two must have a lower low और लोअर हाई। अब बात आती है थर्ड। थर्ड रूल हमारा क्या कहता है? थर्ड रूल कहता है place a buy order at the high of the inside bar. अब यहाँ पर हम बाई ऑर्डर तो तभी प्लेस करेंगे कि जब यहाँ पर प्राइस आएगा, और प्राइस आ जाने के बाद सबसे सिंपल सी चीज़ याद रखिएगा कि हमारी ये जो सेकेंड वाली कैंडल है इसका हाई यहाँ से ब्रेक होना चाहिए, और अगर ब्रेकआउट हो जाता है तो ये फॉर्मेशन मेरे लिए एक वैलिड फॉर्मेशन होगी जिसके ऊपर हम अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो इस लेवल पर आपका बाई होगा और डाउन साइड का ये जो एरिया है, इस फॉर्मेशन का जो लो है, थोड़ा सा बफर दे करके आप यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगाओगे, और यहाँ पर जितना बड़ा आपका रिस्क होगा उससे जस्ट डबल आप अपना टारगेट लेकर के चल सकते हैं। ये फॉर्मेशन एक अच्छा पोटेंशियल रखती है आपका ट्रेड एग्जीक्यूट करने में। और अब बढ़ते हैं अपने फोर्थ रूल्स की तरफ। और फोर्थ रूल हमारा क्या कहता है? Cancel the order if it's not triggered after the three bars. अब मान लीजिए ये प्राइस क्लोज होते ही आपने यहाँ पर अपना ऑर्डर प्लेस कर दिया। ऑर्डर प्लेस हो जाने के बाद three candles, cancel the order if it's not trigger after three bars. अब मान लीजिए यहाँ पर आपने ऑर्डर तो प्लेस कर दिया बट प्राइस रिट्रेस होने के लिए उस लेवल तक नहीं आता है और प्राइस अप के अप साइड निकल जाता है, और तीन प्राइजेस तक, तीन कैंडल्स तक प्राइस आपका अगर रिट्रेस होने नहीं आता तो यहाँ पर अपने ऑर्डर को आप एग्जीक्यूट मत कीजिए, उसको कैंसिल कर दीजिए। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि याद रखनी होगी। और इसका वाइस वर्सा जस्ट होता है अपोजिट साइड में कि जब हम उसको शॉर्ट करना चाहते हैं। और अब charts के ऊपर इसको और भी अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। charts में इसको समझते हैं। ओके, देखिए, the market was trending down, ये डाउन साइड का एक ट्रेंड है। लोअर में आकर के प्राइस ने यहाँ कहीं से एक सपोर्ट लिया है और ये सपोर्ट रिजेक्शन हमें पर्टिकुलर एक पिन बार के थ्रू नज़र आता है। अगर हम मार्केट में देखेंगे तो देखिए ये जो पिन बार बनी है इसने हमें एक रिजेक्शन दिया। इसका मतलब कि डाउन साइड से कहीं ना कहीं बायर्स एक्टिव हुए हैं जो प्राइस को अप साइड की तरफ पुश किया उन्होंने। अब क्या हुआ है कि यहाँ से अप साइड की तरफ एक हम ट्रेंड लाइन अगर हम ड्रॉ करते हैं, बट हुआ क्या है कि एक ट्रेंड लाइन बना देने के बाद यहाँ पर देखिए एक पैटर्न बना है हिका के, जिसको हम लोग रीड कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं। ये वाली जो कैंडल्स हैं इन्होंने हिका के फॉर्म किया। फर्स्ट, फर्स्ट रूल हमारा क्या है कि एक इनसाइड बार होनी चाहिए। तो देखिए यहाँ पर इनसाइड बार है, प्राइस ने एक हायर हाई लगाया और वापस देखिए प्राइस हमारी रेंज के अंदर चला गया, लेकिन ये जितनी भी एक्टिविटी हो रही है हमारे इस सपोर्ट पर हो रही है, हमारी ट्रेंड लाइन के ऊपर हो रही है। अब क्या हुआ कि ये वाला जो पैटर्न बना है ये एक बियरिश पैटर्न है, यानी कि प्राइस को इसे डाउन साइड की तरफ ब्रेक करना होगा। और देखिए इस रेड वाली कैंडल ने प्राइस को सक्सेसफुली डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर दिया है। और इसमें जो सबसे बड़ी चीज़ हुई है, प्राइस ने एक हैवी मोमेंटम के थ्रू हमारी इस ट्रेंड लाइन को डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया। Okay, so bull trend line was short lived as the market broke it with a bearish hikkake. Okay, bearish formations के थ्रू हमारी लाइन को, हमारी ट्रेंड लाइन को डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर दिया गया। और अब बेयरिश एक्सपेक्टेशन थोड़े समय के लिए प्राइस के अंदर बेयरिश मूव हमें देखने को मिल सकता है जब तक प्राइस सपोर्ट ना ले ले अपने नेक्स्ट सपोर्ट लेवल तक या फिर प्रीवियस सपोर्ट लेवल्स तक। इसके बाद में देखिए क्या हुआ है कि प्राइस में एक अप मूव लगा था, मतलब यहाँ पर ये फॉर्मेशन हुई थी, एक पिन बार डेवलप हुआ जिसकी वजह से प्राइस अप साइड की तरफ चला गया। पिन बार की वजह से कहें या फिर इस सपोर्ट की वजह से प्राइस अप साइड की तरफ गया। एक देखिए लो यहाँ पर लगा, प्राइस अप साइड की तरफ गया और ट्रेंड लाइन को मेरी ब्रेकआउट कर दिया और साथ ही साथ मेरा बेरिश एक आके भी ब्रेकआउट हो गया और अभी प्राइस डाउन साइड की तरफ है। अब हम यहाँ पर क्या देख सकते हैं, however the market did not push to a new trend low. वापस प्राइस डाउन साइड की तरफ नहीं जा रहा है और इसने यहीं पर अपना सपोर्ट ले लिया। And this unexpected development set this set the stage for a potential bullish turn. Double bottom, double bottom आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा, समझा होगा। डबल बॉटम के ऊपर नेक्स्ट एक वीडियो बनाएंगे, काफ़ी डिटेल वीडियो रहेगा और डबल बॉटम बहुत अच्छा काम करता है मार्केट के अंदर। तो डबल बॉटम देखिए यहाँ पर मेंटेन किया मार्केट ने, डेवलप किया, बनाया। डबल बॉटम के साथ प्राइस अप साइड की तरफ जाना शुरू किया, यानी कि प्रीवियस जहां पर मार्केट ने सपोर्ट लिया था वहीं से प्राइस अप साइड की तरफ निकला, यानी सपोर्ट पर सपोर्ट लिए गए। और अभी देखिए कि मार्केट अप साइड की तरफ है। प्राइस अप साइड में जाते हुए अब हमें इसके अंदर अगर एंट्री लेनी होगी तो हम किस तरह से लेंगे कि मार्केट अप साइड की तरफ जा रही है। हमें जो एंट्री के पैटर्न्स ढूंढने हैं वो अपनी ट्रेंड लाइन के ऊपर ही ढूंढने हैं और हमारे फॉर्मेशंस के थ्रू। तो यहाँ पर देखिए मार्केट ने क्या किया है, फिर से हम अपनी फॉर्मेशन का यूज़ करेंगे। मार्केट ने एक इनसाइड बार फॉर्म किया और एक लोअर हाई बनाया। लोअर हाइस के साथ में देखिए मार्केट ने हाइस के ऊपर अपना ये जो ग्रीन वाली कैंडल इसको अप साइड की तरफ क्लोज किया। हम क्या कर सकते हैं कि इसके ऊपर ही अपना एंट्री फॉर्म करके, एंट्री डेवलप करके और इस ग्रीन वाली कैंडल के डाउन साइड की तरफ अपना स्टॉप लॉस लगा देने के बाद अगले रेजिस्टेंस लेवल तक प्राइस के अंदर बने रह सकते हैं। बट इस entrypattern का या किसी भी तरह के आप entrypattern, एंट्री फॉर्मेशन का जो यूज़ करोगे वो सिंपली होना चाहिए या तो आपके सपोर्ट्स पर हो या फिर आपके रेजिस्टेंस पॉइंट पर हो ओके, या फिर जो ट्रेंड लाइन आप ड्रॉ कर रहे हो ये भी एक तरह से सपोर्ट और रेजिस्टेंस का ही काम करती है। तो प्राइस को बेसिकली अपने एक इंपॉर्टेंट पॉइंट पर होना बहुत ज़रूरी होता है, वहीं पर हम अपनी इस फॉर्मेशन का ओरिजिनली यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए मार्केट अप साइड की तरफ जा रही है और इसने जो सपोर्ट लिया है यहाँ पर हमारी फॉर्मेशन यहाँ पर फॉर्म हो गई। फिर से समझिए हिकाके को कि यहाँ पर एक इनसाइड बार का फॉर्मेशन बनाया मार्केट ने और वापस से देखिए एक लोअर लो लगा दिया। अब लोअर लो के बाद हमारी मार्केट ने इस ग्रीन वाली कैंडल के थ्रू अप साइड की तरफ अपनी फॉर्मेशन का ब्रेकआउट कर दिया। हिकाके ट्रिगर्ड बाय दिस बार, ये जो ग्रीन वाली कैंडल है यहाँ पर हमारा हिकाके ट्रिगर होगा, यानी कि हमारी हिकाके पैटर्न्स के थ्रू हमारा एंट्री ट्रिगर होगी। और जो स्टॉप लॉस हम लगाएंगे उसके पहले के स्विंग लो, यानी कि ये जो रेड वाली कैंडल हम देख रहे हैं इसके नीचे हमारे स्टॉप लॉसेस जा सकते हैं और यहीं पर हम अपने स्टॉप लॉसेस लगाएंगे और फिर अगले रेजिस्टेंस पॉइंट्स तक जाने का हम वेट करेंगे। सिंपल है हिकाके, अगर इसका यूज़ आप करते हो तो काफ़ी, हर जगह इसका यूज़ नहीं करना है, सिर्फ उन पॉइंट्स में यूज़ करना है कि जहां पर आपको लग रहा है कि वो एक सपोर्ट पॉइंट्स हैं या फिर हमारे लिए वो एक ट्रेंड में ट्रेंड लाइन के ऊपर सपोर्ट ले रहे हैं या फिर रेजिस्टेंस ले रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर क्या हुआ कि देखिए ट्रेंड लाइन अप साइड की तरफ जाते हुए मार्केट ने यहाँ पर एक बियरिश हिकाके डेवलप किया और बाद में इस रेड वाली कैंडल के थ्रू मार्केट ने उसको ब्रेकआउट कर दिया। यहाँ पर क्या होगा कि हम अपना शॉर्ट टर्म का एक ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, बना सकते हैं नेक्स्ट सपोर्ट लेवल के लिए। ओके, अब नेक्स्ट पैटर्न की तरफ बढ़ते हैं, कवर, कवर बार रिवर्सल पैटर्न। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, according to my perception cover bar reversal बहुत कॉमन फॉर्मेशन है इंट्राडे टाइम फ्रेम में। अगर हम इसको नॉर्मली देखते हैं, बेसिकली हर जगह अगर हम किसी भी फॉर्मेशन को देखेंगे, अब कुछ फॉर्मेशंस होती हैं जो कि हर जगह बनती हैं, सभी टाइम फ्रेम्स में बनेंगी, तो वो कॉमन, वो नॉर्मल फॉर्मेशंस होंगी। लेकिन अब अगर पर्टिकुलर हम कवर फॉर्मेशन की बात करें, बट अगर हम सिर्फ और सिर्फ कवर रिवर्सल पैटर्न फॉर्मेशन की बात करें, तो अगर हमें इसको ओरिजिनली देखना है या फिर पावरफुल कवर फॉर्मेशन अगर आपको फाइंड करना है तो छोटा सा इसमें रूल ऐड करना पड़ेगा। और वो रूल क्या है, सबसे पहले इस रूल को समझने से पहले हमें इस फॉर्मेशन को समझना होगा। ओके, अब ये ड्राइंग करने में काफ़ी टाइम लग जाता है, काफ़ी मेहनत लगती है वीडियोस क्रिएट करने में, बनाने में। सो, अगर ये वीडियो आपको समझ में आता है, आपको इसमें कुछ अच्छा लगता है, अगर आप इससे कुछ सीखते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आपके कुछ क्वेश्चन हैं, कुछ डाउट्स वगैरह, तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हो, पूरी की पूरी कोशिश करेंगे उन सवालों के जवाब देने की। आगे बढ़ते हैं। नॉर्मली देखिए क्या होता है, आपको कवर बार रिवर्सल पैटर्न्स इन तीन कैंडल्स से मिल करके बना होता है, first candle and second candle. Important चीज़ क्या है कि सेकंड वाली जो कैंडल होती है वो फर्स्ट के जस्ट लोज ब्रेक की हुई कैंडल होती है।
मतलब सेकंड वाली जो कैंडल होगी वो फर्स्ट वाली कैंडल का लो ब्रेक कर चुकी होगी। अगर ये बीच में रह गई तो ये तो एक साइड, एक तरह की इनसाइड बार फॉर्मेशन हो गई, मदर कैंडल हो गई, तो उस केस में ये इनवैलिड हो जाती है। तो फर्स्ट टू कैंडल्स में लोअर लोज लगे होने चाहिए, लोअर लोज या फिर लोअर हाइज। तो फर्स्ट टू कैंडल्स में लोअर लोज या फिर लोअर हाइज लगे होने चाहिए। अब थर्ड कैंडल ये वाली है और ये नॉर्मल कवर पैटर्न है। इसमें क्या होगा कि थर्ड वाली कैंडल अक्सर आपको सेकंड वाली कैंडल के हाइज ब्रेक करती हुई दिख जाएगी। ये भी एक तरह का बुलिश मोमेंटम है। प्राइसेस में मूवमेंट इसके बाद भी, इस फॉर्मेशन के ब्रेकआउट होने के बाद भी यहाँ से मूवमेंट अपसाइड की तरफ स्टार्ट हो जाते हैं, ऐसा नहीं है, बट ये कॉमन फॉर्मेशन है, यानी कि फर्स्ट टू कैंडल्स में लोअर लो है तो फिर लोअर हाइज लगे होंगे, और हमारी जो थर्ड वाली कैंडल है ये फर्स्ट कैंडल का हाई ब्रेक की हुई होगी। अब नॉर्मल फॉर्मेशन में यहाँ पर क्लोजिंग नहीं है, सिर्फ और सिर्फ विक बाहर निकली हुई है। जो पावरफुल पैटर्न होता है जिसके अंदर एक छोटा सा रूल हमने आपसे कहा कि हमें ऐड करना होगा, वो क्या होगा, the third bar in the pattern to close above the highs of the first two bars. The third bar in the pattern to close above the highs of the first two bars. First two bars in the sense कि फर्स्ट एंड सेकेंड, इन दोनों के ऊपर प्राइस को क्लोजिंग देनी होगी, सिर्फ विक से काम नहीं चलेगा, यहाँ पर दोनों ही कैंडल्स के ऊपर प्राइस को क्लोजिंग देनी होगी। ओके, अब वन बाय वन इनके सभी रूल्स को समझ लेते हैं हम लोग। सबसे पहले रूल से शुरुआत करते हैं। बार वन क्लोजेस डाउन या फिर बियरिश कैंडल होनी चाहिए हमारी फर्स्ट वाली bar. Second, the low of bar two is below the low of bar one. The low of bar two यानी कि बार टू का जो लो है ये प्रीवियस बार वन के लो पर होना चाहिए, यानी कि सेंटर वाली जो कैंडल है हमारी सेकंड वाली बार है उसको फर्स्ट वाली बार का लो ब्रेक किया हुआ होना चाहिए। रूल नंबर थ्री देख लेते हैं। The low of bar three, the low of bar three is higher than the low of bar one. हमारी बार थ्री का जो लो है वो फर्स्ट वाली बार के लो से हाई होना चाहिए, यानी कि फर्स्ट वाली बार के लो के ऊपर हमारी थर्ड वाली कैंडल का लो होना चाहिए। अब आते हैं अपने फोर्थ रूल की तरफ। Bar three closes above the high of both bar one and bar two. यहाँ पर देखिए क्या हुआ है कि बार टू के ऊपर तो क्लोज हुआ है बट बार वन के ऊपर क्लोज नहीं हुआ है, जो कि इस वाली इनहेंस्ड फॉर्मेशन के अंदर आपको देखने को मिलेगा कि बार टू और बार वन दोनों के ही ऊपर प्राइस ने अपनी क्लोजेस दी है, क्लोजिंग दी है। और अब आते हैं रूल नंबर फाइव की तरफ। फाइव नंबर रूल क्या कहता है हमसे, buy with a market order as bar three closes.
बार थ्री क्लोज कर चुका है और अब यहाँ पर आप बाई कर सकते हो मार्केट ऑर्डर पर, लेकिन मेरी ये रिकमेंडेशन रहेगी कि मार्केट ऑर्डर को अवॉइड करके रिट्रेसमेंट का वेट कीजिए। रिट्रेसमेंट एक तरह से आपके मनी को मैनेज करने का काम करता है। अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था कि आपको मालूम होना चाहिए आपको किस प्राइस पर एंट्री लेनी है और आपका स्टॉप लॉस कहाँ पर है। अब यहाँ पर देखिए, इस कंडीशन को रखने के पीछे का सेंस ये है कि अगर आपको मार्केट ऑर्डर पर भी बाई करना है तो मार्केट ऑर्डर पर बाई आपको कितने रुपए पर करना है ये मालूम होना चाहिए। अगर आपको मान लीजिए यहाँ पर सिक्स रुपीज़ पर बाई करना है और आपका स्टॉप लॉस इन फॉर्मेशंस के डाउन साइड की तरफ है, यानी नीचे की तरफ है। अब हम मान के चलते हैं कि छः रुपये पर आपको बाई करना है और पाँच रुपये पचास पैसे पर आपका स्टॉप लॉस है, यानी कि ओवरऑल हम देख करके चलते हैं तो फिफ्टी पैसे का हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पर निकल करके आ रहा है। इसके अकॉर्डिंग आपकी क्वांटिटीज़ डिवाइड होनी चाहिए, आपकी क्वांटिटीज़ आपने खुद डिसाइड की होनी चाहिए। ओके, वरना कोशिश कीजिए कि रिट्रेसमेंट पर आप एंट्री लो, और अगर मार्केट प्राइस पर अगर आपको ऑर्डर लगाना तो भी ये आपको मालूम होना चाहिए कि आप कौन से प्राइस पर एंटर कर रहे हो मार्केट के अंदर, और प्राइस और आपके स्टॉप लॉस के बीच के डिस्टेंस कितना है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसको याद रखिएगा। और ये जो रूल्स हैं ये सारे के सारे बुलिश फॉर्मेशंस के हैं। अभी बियरिश के लिए हम वापस से ड्राइंग नहीं करेंगे, आप खुद सेंस कर लीजिएगा कि इसके जस्ट अपोजिट, ओके, इसका जस्ट अपोजिट हमारा बेरिश फॉर्मेशन होगी, यानी कि इन दो रेड कैंडल्स की जगह पर दो ग्रीन कैंडल्स होंगी और ग्रीन कैंडल्स की जगह पर रेड होगी। और जिस तरह से यहाँ पर हाइज ब्रेक हो रहे हैं वैसे ही लोज ब्रेक होंगे। ओके, सो अब सीधे हम लोग जंप करते हैं चार्ट के ऊपर। यहाँ पर देखिए कि वन टू एंड थ्री फोर, कई सारी फॉर्मेशंस आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे होंगे। आपकी अपनी अप्रोच trading को लेकर के क्या है, आपकी trading अप्रोच क्या है, वहाँ पर आप इन फॉर्मेशंस का यूज़ कर सकते हो। ओके, और ये काफ़ी अच्छा काम करेंगी, आपके ट्रेड को ट्रिगर करने के लिए बहुत अच्छा पोटेंशियल ये फॉर्मेशंस रखती हैं। बेसिकली हम यहाँ पर इन फॉर्मेशंस को नहीं देखेंगे, हम देखेंगे कि हमारा जो रेजिस्टेंस, जो सबसे बेसिक चीज़ है, सबसे ऊपर है कि प्राइस को हमें उसी लेवल से देखना है कि प्राइस की सपोर्ट्स कहाँ पर बन रहे हैं या फिर रेजिस्टेंस कहाँ पर बन रहे हैं। कहीं पर भी यूँ ही फॉर्मेशन हमने देखी और हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर देंगे। तो बेसिकली यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, इन फॉर्मेशंस को नहीं देख रहे हैं, हमें बाउंस कहाँ से मिल रहा है हमारी ट्रेंड लाइन पर। ट्रेंड लाइन पर जब प्राइस आता है तो क्या यहाँ पर हमें वो फॉर्मेशंस दिखाई पड़ती हैं। अप साइड से प्राइस ने जब एक ट्रेंड कंटिन्यू किया तो यहाँ पर हमें ये फॉर्मेशंस दिखाई पड़ी। अब यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूशन की जगह हमारी कौन सी हो सकती है कि जैसे ही फर्स्ट वाली कैंडल के नीचे प्राइस ने क्लोजिंग की, हम ऑर्डर मार्केट प्राइस पर यहाँ लगाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि काफ़ी फास्ट मोमेंटम होता है कभी-कभी इस फॉर्मेशन के थ्रू। ओके, अब वापस देखिए प्राइस डाउन साइड की तरफ आया और अभी तक ये हमारे रिवर्सल यानी कि इस वाली लाइन को टच नहीं किया है और अब जा कर के यहाँ पर लाइंस की लाइंस को टच किया है और यहीं से प्राइस रिजेक्ट हो गया है डाउन साइड की तरफ। ओके, यहाँ से प्राइस डाउन साइड की तरफ रिजेक्ट हुआ है। अब हमें देखना है बेयरिश फॉर्मेशन, बट यहाँ पर तो बुलिश है और एक तरह से देखें तो ये तो इनवैलिड है। फिर से अब हमें नए फॉर्मेशन की तलाश करनी होगी। तो अब देखिए वापस प्राइस हमारी इस जोन तक आया है, हमारी ट्रेंड लाइन पर आया है और यहाँ पर बेयरिश फॉर्मेशंस फिर से फॉर्म हुए हैं, यानी कि एक हायर हाई लगा है और वापस से देखिए हमारी फर्स्ट वाली कैंडल का लो ब्रेक हो गया और प्राइस फिर से डाउन साइड की तरफ। The trigger for a bearish trend line bounce, हमारी ट्रेंड लाइन से प्राइस बाउंस कब कर रहा है और उस बाउंस के समय में क्या हमारी ये फॉर्मेशंस बन रही हैं, यहीं से हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट होगा। और जो स्टॉप लॉसेस हम इसके अंदर लगाने की कोशिश करेंगे वो अपने हाइज के ऊपर, फॉर्मेशन के जो हाइज हैं वहाँ पर अपने स्टॉप लॉसेस लगाने की कोशिश करेंगे। अब यहाँ पर देखिए bullish gap toward the bar trend line, यहाँ पर प्राइस ने सीधे सीधे एक गैप अप कर दिया और गैप अप कर देने के बाद प्राइस डाउन साइड की तरफ गिरा। यहाँ पर देखिए क्या हुआ कि मार्केट ने सीधे सीधे एक गैप अप कर दिया और गैप अप देने के बाद प्राइस बाउंस जो हुआ है हमारा, हमारी ट्रेंड लाइन से हुआ है और ट्रेंड लाइन पर हमारी ये फॉर्मेशन बन रही है और पहले से हम इसको देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं कि ये एक बेयरिश फॉर्मेशन है। अब बाउंस मिल जाने के बाद हमारी ट्रेंड लाइन से हम वापस इसको डाउन साइड की तरफ ट्रेड कर सकते हैं। और जितना आपका, फिर से हम कह रहे हैं कि जितना आपका, अ, स्टॉप लॉस होगा वन इस टू टू तक के टारगेट्स बुक करने की कोशिश कीजिएगा। बहुत अच्छा पोटेंशियल ये फॉर्मेशंस, ये पैटर्न्स रखते हैं आपके ट्रेड को ट्रिगर करने के। बेसिकली हम लोग जो फॉर्मेशन यूज़ करते हैं उनको यहाँ पर हम डिस्क्लोज नहीं कर सकते। ओके, तो इन फॉर्मेशंस का यूज़ आप प्रैक्टिस के तौर पर कर सकते हो। एक अच्छा, एक अच्छी प्रैक्टिस आपकी इन फॉर्मेशंस के थ्रू हो सकती है। तो इसको अपने trading सिस्टम में आप या फिर आपका जो, अ, trading की जो भी मेथड्स हैं उसके अंदर आप लोग ऐड करने की कोशिश कर सकते हो और थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटीज़ के साथ आप काम करो। वापस हम लोग चलते हैं अपनी थर्ड फॉर्मेशन। अब इस सीरीज़ में जो थर्ड एंड लास्ट पैटर्न हमारा है वो है पिन बार। और पिन बार एक one of the most popular pattern है, या यूँ कहें कि एक सिंपल एंड यूजफुल कैंडलस्टिक है जिसका use many type of trading के मेथड्स में एंट्री के पर्पज से किया जाता है। ओके, सो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे, देखेंगे इसके आइडेंटिफिकेशन और ट्रिगर्स के रूल्स क्या हैं। तो बहुत ही सिंपल से रूल होते हैं पिन बार के। Open above a support range, यानी कि हमारी जो सपोर्ट लाइन है इसके ऊपर इसकी ओपनिंग होनी चाहिए। Second, trade below the support for most of the range, most of the bar range, मतलब कैंडल्स ने अपनी सपोर्ट लाइन के नीचे भी ट्रेड किया हुआ होना चाहिए और सपोर्ट के नीचे से यानी कि सपोर्ट से प्राइस को अप साइड की तरफ बाउंस मिला हो। कैंडल की बार हमारे सपोर्ट के नीचे तक ट्रेड की जानी चाहिए। एंड थर्ड रूल जो हमारा है, close above the support. Open यहीं पर होगी, क्लोज यहीं पर होगी, बट इसको जो रिजेक्शंस मिलेंगे वो इस वाले पॉइंट से मिलते हैं।
यानी कि प्राइस ने अपना एक सपोर्ट ब्रेक करने की कोशिश की, बट वहां से बायर्स ने उसको पुश किया अप साइड की तरफ और प्राइस ने जहां पर अपनी ओपनिंग की थी उसी के आसपास जाकर के क्लोजिंग कर दी। तो बहुत अच्छा सेल ऑफ यहां पर करने की कोशिश की गई थी, बट बायर्स स्टिल स्ट्रांग और प्राइस को अप साइड की तरफ उन्होंने पुश कर दिया। सो इस वजह से एक पिन बार डेवलप होती है। अब यहाँ पर हमें बाई कैसे करना है कि प्राइस जैसे ही हमारी रेंज के ऊपर क्लोज होता है हम यहाँ पर बाई करते हैं और स्टॉप लॉसेस के लिए इसी पिन बार के लो पर अपने एसएल को काउंट किया जाता है। ओके, और अब इसके ट्रेड एग्जांपल्स ले लेते हैं। अच्छा, अक्सर आपने सुना होगा कि किसी भी टाइम फ्रेम में एंट्री पैटर्न्स का यूज़ आप कर सकते हो, किसी भी टाइम फ्रेम में एंट्री पैटर्न्स का आप यूज़ कर सकते हो। हालांकि ये बात ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड या फिर ज़्यादातर जो एंट्रीज़ की फॉर्मेशंस होती हैं, जो कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मेशंस होती हैं, नॉर्मल से हट करके जो फॉर्मेशंस होती हैं, उनके लिए ये बात सच नहीं है। ये सिर्फ पिन बार या फिर पिन बार जैसे ही और भी जो सिंपल से पैटर्न्स होते हैं या फिर कैंडलस्टिक होते हैं उसके ऊपर ही ये बात सच साबित होती है। तो अभी तक जो हमने आपको फॉर्मेशंस बताई हैं उसका यूज़ आप कर सकते हो, particular time frame like 5 minutes में कर सकते हो और 50 मिनट्स के टाइम फ्रेम में कर सकते हो आप उनका use. Okay, but pin bar का क्या है कि प्रीवियस जो वीडियोस हमने बना करके अपलोड किया था उस पर भी हमने ये चीज़ आपको काफ़ी डिटेल में बताई है कि पिन बार का यूज़ आप कौन कौन से टाइम फ्रेम में कर सकते हो। अब इस ट्रेंड लाइन को हमने, बुल ट्रेंड लाइन को इन दो पिवॉट से अटैच करते हुए ड्रॉ की। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जहां से हम इस ट्रेंड लाइन को ऐड कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं। अब आगे देखिए क्या होगा, आप किसी भी फॉर्मेशंस को देख लेना, किसी भी फॉर्मेशन को आप देखो, आपको एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस की प्रीवियस काफ़ी वीडियोस में हम बता चुके हैं, आज भी हमने बताया और फिर से हम बता रहे हैं कि किसी भी फॉर्मेशन को आप देखो, आपको एक सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस से देखना होगा, उस स्टॉपेज से देखना होगा कि जहां पर प्राइस आकर के सस्टेन करता है, रुकता है। प्राइस अगर भाग रहा है, दौड़ रहा है, आपके हाथ से निकल चुका है तो उसको जाने दीजिए, उसके पीछे भागना नहीं है हमें कि हमें ऑर्डर चाहिए ही चाहिए, जितने भी रुपए मिले हमें ऑर्डर चाहिए। आप महंगा खरीद लोगे तो उसमें फ़ायदा क्या होगा आपको? कोशिश करनी चाहिए कि हम सस्ता खरीदें। अब देखिए हमने एक ट्रेंड लाइन यहाँ पर ड्रॉ की है और पॉइंट्स यहाँ से ऐड करते हुए इस ट्रेंड को ऐड किया, bull trend line projected from these pivots. अब आगे चल के जो हमको हमारी फॉर्मेशन चाहिए वो हमारी इस लाइन पर ही चाहिए। तो बेसिकली देखिए कि आगे चल के मार्केट वापस से हमारे इस सपोर्ट प्राइस पर आया है, सपोर्ट पर आया है और आ जाने के बाद देखिए उसके अंदर क्या हुआ है, रिजेक्शन मिले हैं प्राइसेस से इसको। ओके, अभी रिजेक्शन मिल जाने के बाद यहाँ पर फॉर्म हो गया हमारा pin bar. Okay, so bullish pin bar bouncing off the trend line trade trigger. अब हम क्या कर सकते हैं, इसके ऊपर अपने ट्रेड्स को ट्रिगर कर सकते हैं, अपने ऑर्डर्स एग्जीक्यूट कर सकते हैं और इस केस में जो हमारे स्टॉप लॉसेस जाएंगे वो या तो हम स्विंग लोज रख सकते हैं या फिर इस पिन बार के थ्रू अगर हम ट्रेड कर रहे हैं तो पिन बार के लोज पर अपने स्टॉप लॉसेस लगा सकते हैं।
और यहाँ के बाद जो आपके अगले टारगेट्स हो सकते हैं वो आपके नेक्स्ट रेजिस्टेंस पॉइंट्स आपके टारगेट बन सकते हैं, या फिर तब तक जब तक हमारी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करते हुए एक पूरा बेयरिश फॉर्मेशन का डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट ना हो जाए, हम तब तक एक ट्रेड के अंदर बने रह सकते हैं, जितनी भी फॉर्मेशन हमने आपको बताई हैं अभी तक। आई होप कि इन फॉर्मेशन को समझाने में मैं पूरी तरह से कामयाब रहा, मैंने पूरी कोशिश की अपनी तरफ से, बट अगर कुछ कमी होगी इसके अंदर तो नेक्स्ट वीडियोज़ में ज़रूर से ज़रूर हम उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे, सुधारने की कोशिश करेंगे। Okay, so thank you, good bye and we will meet again.